अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं sonya, welcome to Sonya's online. आज हम सीखेंगे कि youtube के ऊपर आप किस तरह से पैसे कमा सकते हैं, कितना टाइम लगता है youtube के ऊपर आपको वायरल होने में। साथ ही साथ मैं दूंगी कुछ ऐसे क्वेश्चंस के आंसर जो मुझसे बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं, जैसे कि अगर हम लोग youtube पर आकर वीडियो बनाएं तो कौन सा ऐसा टॉपिक हो जिससे हम लोग वायरल या फेमस हो जाएं, हम अपनी फर्स्ट वीडियो कैसे बनाएं, या कि क्या लैपटॉप के बिना भी youtube पर फेमस हुआ जा सकता है, सब्सक्राइबर किस तरह से गेन होते हैं, youtube पर कौन सी ऐसी गलतियां जो हम लोगों को नहीं करनी चाहिए, या youtube के कौन से ऐसे राज हैं जिनको जानकर हम लोग फेमस हो सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आप वीडियो बनाते हो, उसको पोस्ट करते हो, एक प्रॉपर तरीका होता है उसको पोस्ट करने का, उसको वायरल करवाने का। देन आप बहुत सारी और वीडियोस बनाते हो। कुछ वीडियोस बनाने के बाद और चार पाँच महीने अच्छा काम करने के बाद आपका चैनल जो है वो चल जाता है। तो उसके बाद आपको मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करना होता है। उसके लिए एक हज़ार घंटे और चार हज़ार मिनट जो है वो चाहिए होते हैं। देन जब आपका चैनल जो है वो मोनेटाइज के लिए एक्सेप्ट हो जाता है, चैनल के ऊपर चलनी शुरू होती है एड्स। एड्स से क्या होता है कि आपका रेवेन्यू जनरेट होता है। रेवेन्यू जनरेट होता है, उसमें काफी लोगों को ये इशू होता है कि हमारा ज्यादा रेवेन्यू नहीं जनरेट हो रहा, मोनेटाइजेशन के बाद भी इतने ज्यादा व्यूज नहीं आ रहे हैं हम लोगों को। तो उनका सबका आंसर इंशाल्लाह मैं आपको आगे चल के देती हूँ वीडियो के अंदर। यहाँ पर इस वीडियो में आपको मैं कोई झूठे ख्वाब नहीं दिखाऊंगी कि इतनी अर्निंग होती है, इतनी अर्निंग होती है। और एक और चीज़ मैं आपको बताऊंगी कि youtube पर काम करने से आपको कोई फोर्स नहीं कर रहा है, ठीक है। youtube पर काम करना ना करना टोटली आपकी मर्जी है और यही youtube के ऊपर काम करने की सबसे बड़ी खूबसूरती है। देन मैं आपको बताती हूँ कि youtube की जब अर्निंग आपकी स्टार्ट हो जाएगी तो कैसे पता चलेगा कितने व्यूज पर कितने डॉलर मिल रहे हैं। इसके लिए समझने के लिए आपको आरपीएम का कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा। आरपीएम का मतलब होता है रेवेन्यू पर माइल। रेवेन्यू पर माइल का ये मतलब होता है कि एक हजार पर आपको कितना डॉलर मिला। क्या आपको एक डॉलर मिला, आधा डॉलर मिला, जीरो पॉइंट सेवन डॉलर मिला। अलग अलग टॉपिक का अलग अलग आरपीएम होता है। अगर कोई टॉपिक मनी मेकिंग होगा तो उसका ज़्यादा आरपीएम होगा। अगर कोई टॉपिक या कीवर्ड्स जो है वो इतने ज़्यादा फेमस नहीं होंगे या उनकी एड्स नहीं चल रही होंगी तो उनका रेवेन्यू बहुत कम होगा। चले हम लेके चलते हैं एक डॉलर के रेवेन्यू को, मतलब एक हज़ार व्यूज़ पे मुझे एक डॉलर मिल रहा है तो एक लाख व्यूज़ पर मेरा एक सौ डॉलर हो जाएगा। देन अगर मेरा आरपीएम वन ही है, देन मुझे दस लाख व्यूज़ पर एक हज़ार डॉलर आ जाएगा। और अगर आपको काम करने का सही तरीका पता हो तो इसका इतना इशू नहीं है कि दस लाख कैसे आएंगे, एक लाख कैसे आएगा। मैंने अभी youtube खोला है, वहाँ पर हज़ारों चैनल है जिनकी कल परसों वीडियो अपलोड हुई है एंड उनके ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा seven eight nine ten million cross कर गए हैं उनके।
जो है चैनल के व्यूज़। आप भी देखोगे तो आपको भी यही नजर आएगा। अच्छा, यहाँ पर मैं आपको एक वीडियो दिखाती हूँ आरपीएम को मजीद समझाने के लिए। ये देखो, यहाँ पर सात लाख के करीब व्यूज आए हैं। अगर आप यहाँ देखोगे एस्टिमेट रेवेन्यू, तो ये कितना बना है, सेवन एटी फाइव डॉलर। और ये सेवन एटी फाइव डॉलर इसलिए बना है क्योंकि इसका आरपीएम जो है one point zero eight dollar है। लेकिन यहाँ पर ये देखो, मैं आपको किड्स चैनल दिखा रही हूँ। किड्स चैनल के अंदर अगर आपका, और किड्स चैनल में भी सबसे हाई रैंक कीवर्ड्स को टारगेट करते हुए ये मैं आपको बता रही हूँ, इसके अंदर आए हैं छह लाख व्यूज और इसका आरपीएम फोर थर्टी है। और अब इसका रेवेन्यू हम देखते हैं कि इसका रेवेन्यू कम क्यों है। इसका रेवेन्यू इसलिए कम है क्योंकि इसका आरपीएम zero point seven one है, क्योंकि इसके कीवर्ड्स और इसका टॉपिक जो है वो अलग है। कभी-कभी ऐसा होता है आपका टॉपिक बहुत ज़बरदस्त होता है लेकिन आपको कीवर्ड्स करने नहीं आते, इसलिए आप रेवेन्यू से रह जाते हो। ठीक है, कीवर्ड्स कैसे टारगेट करने हैं या आपको कंटेंट कौन सा बनाना है, तो ये वीडियो या कोर्स करने के बाद आपको ये एक शिकायत कभी भी नहीं आएगी कि मेरे पास से कंटेंट ख़त्म हो गया है या मेरे पास से कंटेंट नहीं है या मेरे पास गैजेट्स नहीं है। अगर आपके पास गैजेट्स नहीं है तो आप उसके अल्टरनेटिव यूज़ कर लो। रिंग लाइट नहीं है तो सनलाइट में वीडियो बना लो, या फिर पीसी को ऑन करो, उसके ऊपर youtube के ऊपर सर्च करो पर्पल लाइट, रेड लाइट, उसको उसको यूज़ करो और फिर अपनी वीडियो बनाओ। ठीक है, आपको परचेज करने से पहले देखना होगा कि किन चीज़ों की आपको एक्चुअल में ज़रूरत है भी या नहीं है। कोई भी इंसान पहले ही दिन सब कुछ नहीं सीख जाता और ना ही कोई भी इंसान पहले ही दिन सब कुछ चीज़ें ऑर्डर कर लेता है। मैंने खुद अपना पीसी जो है youtube के डेढ़ साल बाद परचेज किया था। youtube पे अब हम देखते हैं कि कौन सी ऐसी मिस्टेक्स होती हैं जो हम सब लोग करते हैं, इवन कि मैं भी बहुत ज़्यादा करती थी। तो उसमें सबसे पहली मिस्टेक क्या होती है कि बात को बहुत लंबा खींच जाना, फालतू फालतू बातें करते रहना और काम की बात पे बाद में आना, रियलिटी से कम कनेक्ट करना या थ्योरीज के ऊपर ज़्यादा चलना, कंटेंट के अंदर कुछ नयापन नहीं लाया, मतलब जो देखा उसको कॉपी पेस्ट करके छाप दिया, कोई इनोवेशन नहीं कि ये नहीं सोचा कि मैं खुद से इसके अंदर क्या डाल सकता हूँ। और इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि नकल के लिए भी अक्ल ज़रूरी होती है। और साथ ही साथ ये भी मैं आपको बता दूं कि दुनिया में हर नई बात कोई नई बात नहीं है। जो भी आप लोग सीख रहे हो या सीख चुके हो, ये सब कुछ ऑलरेडी लोग सीख कर बैठे हुए हैं। ये जो भी आप बनाओगे लोग वो बना के बैठे हुए हैं। फर्क क्या होगा, आप क्या उसके अंदर नया या तड़का या मिर्च मसाला लेके आते हो जिससे वो चीज जो है वो और खूबसूरती से निकल के आएगी। youtube पे अब हमें कितना टाइम देना होता है और कितना टाइम हमें वीडियो बनाने में लगता है या ये सब कुछ कितने टाइम में होता है, ठीक है, दोनों टाइम के आंसर मैं आपको अभी देती हूँ। youtube पे आपको फाइव मंथ से लेके फाइव इयर्स तक वर्क करना होता है। फाइव मंथ तक तो अगर आप ऑनेस्टली वर्क कर रहे हो ना तो आप ये मत सोचो पैसा आएगा या कुछ इस तरह से, पैसे को कुछ महीने के लिए साइड पे रख दो। और अगर आप ऑनेस्टली नहीं वर्क करेंगे तो फाइव इयर्स के अंदर भी पैसा नहीं आएगा। अच्छा, अगर आप ऑनेस्टली वर्क करके चार से पाँच के अंदर हर महीने तीन वीडियो, चार वीडियो, पांच वीडियो डाल रहे हो, रूटीन के साथ कंसिस्टेंसी से काम कर रहे हो और आपके व्यूअर्स को आप पसंद आ रहे हो, तो पाँच से छः माह के अंदर आपके दो तीन हज़ार सब्सक्राइबर हो जाएंगे, चार हज़ार घंटे भी हो जाएंगे और आपकी अर्निंग भी आना शुरू हो जाएगी। आप कम से कम भी सौ डॉलर से पाँच सौ डॉलर के दरमियान कमाने लग जाओगे और पाँच साल के अंदर अंदर आप भी इस काबिल हो जाओगे कि ढकी भाई की तरह आप भी बैठ के बोल सको कि हाँ मेरी तो कमाई इतनी है कि मैं फॉर्च्यूनर खरीद सकता हूँ। अब इस बात पे आते हैं कि एक वीडियो बनाने में आपको कितना टाइम लगेगा। आप स्टार्टिंग में दो घंटे दो, छोटी वीडियोस बनाओ, उसको दो दो घंटे दो, बाद में जाके इसका टाइम ज्यादा कर देना, लेकिन शुरू में कम से कम दो घंटे तो डेली बिना रुके उसको दो ही दो आप। अब ये डिपेंड करता है आपकी वीडियो के टॉपिक के ऊपर कि एक वीडियो दो घंटे देने के बाद आपका एक पूरा दिन भी ले सकती है या एक पूरा हफ्ता भी ले सकती है, रिसर्च में या स्क्रिप्ट में या किसी भी चीज में। अच्छा, यहाँ पर मैं आपसे कुछ जिक्र करती हूँ कुछ ऐसे टॉपिक्स का जो कि youtube के ऊपर आजकल बहुत ज्यादा फेमस जा रहे हैं। इनमें से कुछ टॉपिक्स ये है कि आप मोटिवेशनल वीडियो बना सकते हो, आपकी सोच अलग है तो आप अलग अलग टाइप की वीडियोस बना सकते हो। जैसा कि आपको दिखा रही हूँ मैं, यहाँ पर काफ़ी हमारे पास ऐसे youtuber है जिनकी बहुत सोच अलग है और विद इन थ्री मंथ्स इनका चैनल ग्रो किया है। बुक्स की आप वीडियो बना सकते हो, उनकी समरी के प्राइस के ऊपर review दे सकते हो, कॉमेडी वीडियो बना सकते हो, स्लो मोशन वीडियो बना सकते हो और टाइम लैप्स वीडियो बना सकते हो। आप सिटी का टूर दे सकते हो या बता सकते हो बाज़ारों में कहाँ कहाँ पे सेल्स लगी है। आप फैक्ट की वीडियोस बना सकते हो, कोट्स की वीडियोस बना सकते हो, फिटनेस की वीडियोस बना सकते हो। अगर आप डाइट में अच्छे हो तो आप लोगों को डाइट का बता सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि आप डॉक्टर ही हो, लेकिन अगर आपके लिए कोई चीज़ वर्क कर रही है तो वो लोगों को भी बताओ। आपको बिजनेस और कंपनीज में इंटरेस्ट है तो उनकी स्टोरीज आप विकीपीडिया से उठा लो, उनके सक्सेस या फेलियर की स्टोरी आप सुना सकते हो। कुकिंग की वीडियोस, ब्यूटी की वीडियोस, फाइनेंस की वीडियोस सिखा सकते हो कि किस तरह से पैसे इन्वेस्ट करने हैं या सेव करने हैं, किस तरह से फजूल खर्ची नहीं करनी। How to video बना सकते हो, how to make a thumbnail या एडिटिंग की या फिर मतलब किसी भी चीज़ की आप सिखा सकते हो कि how to do this, how to do that. Then आप मूवीज़ या वेब सीरीज़ का शौक है आपको तो आप उसके ऊपर वीडियोस बना सकते हो, मूवीज़ का review दे सकते हो, या बहुत लंबी मूवी या बहुत लंबी वेब सीरीज़ को छोटा करके अपने व्यूवर्स को आप दिखा सकते हो। इसके अलावा आप स्टोरी टेलिंग की वीडियोस बना सकते हो। अगर आपके पास मज़ेदार स्टोरीज हैं अपनी, अपने दोस्तों की या बच्चों की, तो आप उसकी वीडियोस बना सकते हो, बहुत ज़्यादा देखी जाती हैं ऐसी वीडियोस। फिर एक सवाल आता है कि हम पहले एक हज़ार सब्सक्राइबर कैसे करें। youtube पर बेसिकली आप आए तो पैसा कमाने ही हो ना, आपने ऑब्वियसली ये नहीं सोचा होगा कि मैं आते ही सौ, दस हज़ार, बीस हज़ार सब्सक्राइबर कर दूंगा। सबसे पहले आपकी ये सोच है कि एक हज़ार सब्सक्राइबर किसी तरह हो और मुझे पैसा आना शुरू हो, तो ये किस तरह से आएंगे आपके पास। अच्छा, आपने सबसे पहले क्या करना है कि अपनी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर नहीं करनी है। किसी की रिक्वायरमेंट नहीं है आपकी वीडियो। अगर सामने वाला वीडियो देख के बंद कर देगा तो youtube समझ जाएगा कि ये बकवास और कचरा वीडियो, वो कभी भी आपको वीडियो सामने वाले तक नहीं पहुंचाएगा दूसरे लोगों तक, और आपका C T I click through impression जो है वो खराब हो जाएगा। ये आगे जाके हम वाई टी स्टूडियो में देखेंगे। बिना टॉपिक से भड़के हुए पावरफुल वीडियो बनाओ, कोई ना कोई एक वीडियो जरूर ही जरूर चलेगी आपकी। पूरी दुनिया के youtubers जो होते हैं ना, उनको एक दर्द और तकलीफ से तो जरूर ही गुजरना पड़ता है, और वो है जीरो सब्सक्राइबर्स। टफ जर्नी है, हर एक को गुजरना पड़ा है, आपको भी गुजरना पड़ेगा। शुरू में सबकी ये कहानी होती है कि बीस तीस व्यू आते हैं और बस फिर एकदम से एक वीडियो वायरल चली जाती है, फिर सब्सक्राइबर्स भी आ जाते हैं, वॉच टाइम भी आ जाते हैं और व्यूज भी आना शुरू हो जाते हैं उनके। आपने क्या करना है कि आपने रुकना नहीं है, वीडियोस आपने बनाते जाना है। लोग क्या करते हैं, सात आठ वीडियोस बनाई, चैनल नहीं चल रहा, चैनल छोड़ के चले जाते हैं। नहीं, टारगेट रखो चार सौ, पाँच सौ, छह सौ, सात सौ वीडियोस का टारगेट रखो कि हाँ अब आके मैं ये सोचूंगा कि अब मेरी वीडियो जो है ना नहीं चल रही तो मैं youtube छोड़ने की सोचूंगा। उससे पहले अपने ऊपर फोकस करो, अपने ग्रोथ के ऊपर फोकस करो, टॉपिक अच्छे चूज करो, कीवर्ड्स अच्छे टारगेट करो, थंबनेल आपका बहुत ज्यादा एक्साइटिंग होना चाहिए, फिर जाकर लोग क्लिक करेंगे किसी नए बंदे की वीडियो के ऊपर। ये वीडियो को एक पूरा प्लान करो, उसकी स्क्रिप्ट्स लिखो, उसके पॉइंट्स लिखो और सेकंड जो है उसका थंबनेल बनाओ। लोग क्या करते हैं, वीडियो को प्लान करते हैं, स्क्रिप्ट लिखते हैं, वीडियो बनाते हैं, उसको अपलोड करते हैं, सारा काम करके एंड पे जब थक जाते हैं ना फिर थंबनेल बनाते हैं। तो इस तरह से नहीं करना, आपने सेकंड नंबर पर ही थंबनेल बनाना है। प्लान आपने कर ली होगी, वीडियो स्क्रिप्ट आपके पास होगी, आपको पता है आपने किस टॉपिक पर बात करनी है। तो आपने जस्ट ये करना है कि कुछ भी शूट वगैरह करने से पहले सबसे पहले आपने अपना थंबनेल बना लेना है। देन आपने ये नहीं करना कि आप चीज़ें खरीदते जाओ खरीदते जाओ। बहुत सारे तरीके हैं चीज़ें खरीदने के, अगर आप उसके ऊपर फोकस करोगे तो सबसे अच्छा तरीका ये है youtube के लिए कंप्यूटर, लैपटॉप या कोई कैमरा वगैरह, रिंग लाइट खरीदने से पहले ये देख लो कि आपको उसकी ज़रूरत है या नहीं। अगर ज़रूरत है तो महंगे एरियाज को टारगेट करो, ओ एल एक्स पे उनके पास सेकंड हैंड चीज़ें एकदम न्यूली पड़ी होती हैं, जस्ट ट्रेंड नया आ जाता है, ये चीज़ें नहीं आ, आ जाती हैं, वो अपग्रेड कर लेते हैं दूसरी चीज़ों को, या वो बेच देते हैं या अपने पास रख लेते हैं। तो अगर उनमें से कोई चीज़ें बेच रहा हो तो उनसे लाजमी खरीद लो। तीस हज़ार का कीबोर्ड वो दस हज़ार में दे देते हैं, दस हज़ार का माउस चार हज़ार के अंदर आपको इजीली मिल जाता है। तो इसलिए अपने फजूल पैसे जो है youtube पर खर्च मत करो जब तक कि आप सही में कमिट नहीं हो जाते youtube के साथ। देन आप ये मत सोचो कि मुझसे मिस्टेक हो रही है कुछ इस तरह। जब भी पहली वीडियो बनाओगे ना तो अटकोगे और आप रुक रुक के बात करोगे, बहुत सारी गलतियां होंगी
और उन गलतियों को सुधारने के लिए आप ये वीडियो देख रहे हो और हमारा कोर्स भी अगर आप चाहो तो वो ले सकते हो। इसी के साथ मैं आपको मिलती हूँ इस वीडियो के अगले पार्ट में। अगला पार्ट जो है इससे भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है और इससे भी ज़्यादा उसमें इन्फॉर्मेशन होगी, तो वो आने वाला है जल्द ही। तो इंशाल्लाह आप वेट कीजिए और बेल नोटिफिकेशन ऑन करना मत भूलिएगा ताकि अगला पार्ट जब भी आए तो सबसे पहला नोटिफिकेशन आप तक जाए। और वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट्स में बताइएगा। इसी के साथ अल्लाह हाफिज़।